उज्जेन दक्षन विदानसबा सीड से विदायक मोहन यादव मध्यप्रदेश के नए मुख्य मंत्री होंगे लेकिन उनका राजनितिक सफर कैसा रहा इसके बारे में विस्तार से जानते हैं यादव ने 1984 में अखल भारतिय विद्धारतिय परिशद यानि ABVP से अपने राजनितिक करियर की शुरुआत की 1986 में उन्हें ABVP के विभाग प्रमुख के जम्मेदारी दी गई यादव की 26 सड़क पर संगर्श करने की रही है उनके पिता का नाम पूनम चंद यादव है अगर उनके शेशनिक योगिता की बात की जाए तो उन्होंने अपने B.A.C. किया फिर L.L.B., MA, MBA और PhD की और शायद यही कारण है कि उन्हें शिवरास सरकार में सिक्षा मंत्री बनाया गया सन 1988 में अखिल भारतिय विध्यारती परिशत, मध्य प्रदेश के प्रदेश सह मंत्री और राष्टे कारेकार्णी के सर्दस से और 1989 नभ्य में परिशत की प्रदेश एकाई के प्रदेश मंत्री और सन 1901 में बाणमे में परिशत के राष्टिय मंत्री बने और इसी तरह सन 2004 में सियसत मध्य प्रदेश के केंद्री समीती के सदस से बने 2004 से 2010 में उजयन विकास प्रादीकरण के अध्यक्ष बने और राज्य मंत्री दर्जा का दर्जा भी दिया गया सन 2008 से भारत स्काउट एंड गाइट के जिलाध्यक्ष सन 2011-13 में मध्यप्रदेश राज्य प्रेटन विकास निगम भुपाल के अध्यक्ष बने लेकिन सन 2013 में 14 विदानसबा के सदस से निर्वाचित हुए यानि पहली बार विधायक बने फिर साल 2018 में दूसरी बार विदानसबा सदस से निर्वाचित हुए और 2 जुलाई 2020 को उच्च शिक्षा मंतरी पद की शपतली और दाइत्वो का सफलता पूर्वक नर्वहन किया अब उन्हें सूबे के मुख्य मंतरी के तौर पर बड़ी जिम्मेदारी दी गई है मुख्य मंतरी बनने के बाद उनके घर में जश्न का महौल है कि अज़ एफ यह आपको कड़ाम परता हूं और आपको का अज़ने बाद राइड़ावता हूं पर एद्री निवद्रुका प्रद्यस निवद्रुका संगर जिर मनिच का मेरे जिसे छोटे से कारिकरता को हमारे सभी मित्रों ने बिंकर कर आपके मारदसन में जो जवब दरी तपी नहों स्प्लायवत निवद्रुका अज़ सब का प्रेम आपका आश्रवाद सही होग मिलेगा मिश्चित रूप से मैं पोशिस करूँआ एक पर फिराम साब का अभान धनिमा